नमस्का दोस्तों स्वात करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सरकारी टोडे न्यूस पर आज आपके लिए बहुत बड़ी है रेक्रूट्मन अपडेट लेकर आया हूँ जो की निकल के आ चुक है पोस्ट आफिस की तरफ से लेटेस नूटिफिकेशन ह कैसी इसकी लिए अपलाई करेंगे कौन-कौन केंडिय इसकी लिए अपलाई कर सकते हैं इसके बारेब हम बात करेंगे इस वीडियो में सो वीडियो को इंट तक पूरा जरूर देखना आप फर्स केम चARIं चानल पर आ रहे हैं तो चानल को कर लीज payroll लिजे subscribe और साथके साथ while में मिलते रहेंगे और समय रहते हैं आप इसके लिए apply कर पाएंगे vacancies की बात करूँ तो और भी बहुत सारी vacancies हैं जिनको आप हमारी website पर जाके check करके apply कर सकते हैं जिसके लिए simply आपको google में जाना है और वहाँ पर जाके आपको सिर्फ type करना है meet academy ठीक है first number पर आपको हमारी website मिल जाएगी वहीं से आपको सारी job related update जो है मिल जाएंगे आप चेक करके वहाँ से apply भी कर पाएंगे तो चलते हैं recruitment update की उपर बाकि आपके मन में कोई भी doubt है किसी भी तरह का तो जरू क्मेंट बाक्स में क्मेंट करके बताएगा चलते हैं update की उपर सबसे बात करें तो नोटिफिकेशन ministry of communication department of post की तरफ से जिसके लिए आपको online अवेदन जो है वो करने होंगे इसके लिए male female दोनों ही candidate यहाँ पर eligible हैं और दोनों के लिए vacancies जो है आउट की गी है next अगर मैं बात करूँ application fee की तो यहाँ पर आपके 100 रुपीज application fee है वो भी सिर्फ और सिर्फ जर्णल OBC and EWS candidates के लिए जो candidate रिजर्व category जैसे की SC, ST and other reserve candidate है उनके लिए यहाँ पर निल रहने वाली है यहाँ पर जो application fee है वो सिर्फ और सिर्फ आप online सिर्फ जो है वो पे कर सकते हैं जिसमें आपका debit card आता है ठीक है आपका credit card है वो है ठीक ह तो और इसमें आप जरूर से online ही apply कीजिएगा और यहाँ पर जो vacancies है उसमें सबसे पहली vacancy है MTS मतलब के multitasking staff की जिसके लिए salary 28,049 रुपे रहने वाली है उसके बाद है postman की जिसमें 21,700 आपकी salary रहने वाली है mail guard की 21,700 रहने वाली है उसके बाद next अगर मैं बात करूए य candidate, postman के लिए 10th pass और mail guard के लिए 10th pass candidate जो है वो eligible है minimum आपकी यह है 10th और 12th और maximum आपकी हो सकती है जादा इसमें अगर बात करूँ जो vacancies है उसमें reservation आपको मिलेगी तो अगर आपके पास जो है reservation वाला certificate, reserve category वाला है selection आपकी सिर्फ अजर मेरिट बेसिस पे होनी है और यहाँ पर आपको जो document चाहिए होंगे वो सारे यहाँ पर IT को छोड़के बाकी सारे document आपको required होंगे इसको छोड़ दीजिएगा ठीक है आपके पास होने available होने ज़रूरी है और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ age limit की 18 से लेके 37 साल तक के candidate eligible है प्लस यहाँ पर आपको age relaxation 3 साल से ल notification होगा जो कि अभी आना है जो कि GDS की vacancies के लिए है तो total यहाँ पे 90,000 प्लस vacancies के लिए यह notification रहेगा क्यूंकि अभी जो MTS की है postman की mail guard की vacancies अभी आनी है जिनके लिए आपको apply करना होगा और इसी में GDS की vacancies भी आप add कर लीजिए तो यह notification upcoming vacancies के लिए है जो कि अभी आना ह होगा मैं आपको जुरूर से बता दूँगा आप उनके लिए apply जो है वो कर पाएंगे बाकी और कोई doubt है तो comment box में comment करके बताएगा मैं आपके लिए सभी तरह के latest recruitment update जो है वो लेकर आता ही रहता हूँ तो यह आज का notification है जो की out किया गया है अब मैं आपको मिलूँगा नई वीडियो के इंदर तपर के लिए धन्यवाद जी